बांग्लादेश की आजादी की 50वीं सालगिरह पर ढाका के नेशनल परेड ग्राउंड में कार्यक्रम चल रहा है। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि उन्हें दोनों देशों की दोस्ती पर गर्व है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कोई भी ताकत बांग्लादेश को गुलाम नहीं रख सकती। पीएम मोदी ने कहा कि बांग्लादेश के स्वाधीनता संग्राम को भारत का समर्थन प्राप्त था। उन्होंने कहा कि शेख मुजीबुर रहमान ने देश की आजादी के लिए अपनी जान न्यौछावर कर दी। उन्होंने कहा कि मुक्ति युद्ध में शामिल कई भारतीय सैनिक आज यहाँ पर शामिल हैं और ये उनके लिए खुशी की बात है। उन्होंने कहा कि ये हम सभी भारतीयों के लिए गौरव की बात है कि हमें बांग्लादेश के राष्ट्रपिता शेख मुजीबुर रहमान को गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित करने का मौका मिला है। उन्होंने कहा कि जिन लोगों को बांग्लादेश के अस्तित्व पर शक था, बांग्लादेश के लोगों ने उन्हें गलत साबित कर दिया है। उन्होंने कहा कि बांग्लादेश की आजादी में इंदिरा गांधी का योगदान सर्वविदित है। पीएम मोदी ने कहा कि बांग्लादेश की आजादी की 50वीं सालगिरह पर वह यहाँ के 50 उद्यमियों को भारत आने का न्योता देते हैं। पीएम मोदी ने कहा कि ये एक सुखद संयोग है कि बांग्लादेश की आजादी के 50 वर्ष और भारत की आजादी के 75 वर्ष का पड़ाव एक साथ ही आया है। पीएम मोदी ने कहा कि बांग्लादेश की आजादी के लिए संघर्ष में शामिल होना मेरे जीवन के भी पहले आंदोलनों में से एक था। मेरी उम्र 20 से 22 साल रही होगी जब मैंने और मेरे साथियों ने बांग्लादेश की आजादी के लिए सत्याग्रह किया था। जेल भी हुई थी। प्रधानमंत्री ने कहा कि यहाँ पाकिस्तान की सेना ने जो किया वो तस्वीरें विचलित करती थी, सोने नहीं देती थी। मैं आज भारतीय सेना के उन वीर जवानों को भी नमन करता हूं जो मुक्ति युद्ध में बांग्लादेश के भाइयों और बहनों के साथ खड़े हुए थे, जिन्होंने मुक्ति युद्ध में अपना लहू दिया, अपना बलिदान दिया और आजाद बांग्लादेश के सपने को साकार करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई। बताते चले कि बांग्लादेश के राष्ट्रपति अब्दुल हमीद और प्रधानमंत्री शेख हसीना समेत कई देशों के नेता और राजनयिक भी कार्यक्रम में मौजूद हैं। कोरोना वायरस महामारी की शुरुआत के बाद ये पीएम मोदी की पहली विदेश यात्रा है। यहाँ ये भी बताते चले कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बांग्लादेश के दो दिवसीय दौरे पर पहुंचे हैं। आज दौरे के पहले दिन उनका कार्यक्रम काफी व्यस्त रहा है। उन्होंने आज ढाका में बांग्लादेश के यंग अचीवर्स से मुलाकात की। इस दौरान बांग्लादेश क्रिकेट टीम के खिलाड़ी मशरफे मुर्तजा और शाकिब अल हसन भी मौजूद थे। वहीं ढाका में शहीद स्मारक पर पहुंचकर मोदी ने श्रद्धांजलि दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज ढाका के सावर में राष्ट्रीय शहीद स्मारक पर श्रद्धांजलि देकर पौधारोपण भी किया। वे आज बांग्लादेश को कोरोना वैक्सीन की 12 लाख डोज भी उपहार में देने वाले हैं। इससे पहले बांग्लादेश पहुंचने पर प्रधानमंत्री शेख हसीना ने ढाका हवाई अड्डे पर पीएम नरेंद्र मोदी का स्वागत किया।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।